दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में आज हम आपको बताने जा रहे हैं लाल किताब के वशीकरन मंतर जी हां अगर आप मनाना चाहते हैं अपने रूठे हुए प्यार को तो आज का ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो के द्वारा हम आपको के आप अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ शेयर भी कर सकते हैं जिया दोस्तों हर इंसान कही ना कहीं कभी ना कभी किसी ना किसी से प्यार तो जरूर करता है और वो जिसके साथ बंद कर जिंदगी भर साथ निभाने की बात करता है ये प्यार किसी को बहुत पहले म या फिर आपको ऐसा फैसला नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे उस इंसान को अपने जीवन में रखें, कैसे अपने घर वालों को मनाएं, या फिर उस व्यक्ति को ही कन्विंस करें ताकि वो आपके जीवन में हमेशा के लिए आ जाए, कोई गलत फेहमी, आपकी जिंदगी में अ गई है, तो समस्या का समाधान, आज हम आपको बताने जा रहे हैं, क्योंकि आप परेशान मत होई है, हर समस्या का समाधान होता है, रूठे हुए प्यार को मनाना चाहते हैं, तो आपको ये उपाय करना होगा, तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक साब गिरा हो जी हाँ, और ध्यान रखेगी वह हरे रंग का पत्ता हो, पीला पत्ता नहीं लेना है आपको, और उसके बाद पत्ते पर आपको लिखना है नाम. जी हाँ, सबसे पहले पत्ते पर लिखेंगे आप अपना नाम, तो इस तरह से आप अपना नाम लिख दीजिए, जैसे कि मान लीजे लड़के का नाम अगर विनोध है, तो उपर लिखें विनोध, बीच में लगाईए प्लस का साइन, लड़की का नाम लिख दीजिए, और ये आपका वशीकरण का पत्ता तयार हो गया, इस तरह से आपको ये वशीकरण का जो यंत्र है, वो तयार करना है, और उसके बाद आपको एक मंत्र है, जो की इसके साथ आपको बोलना होगा, जिसका जाप करना होगा, और उस मंत्र के जाप करने से आपका जो प्यार है वो आपके जीवन में हमेशा के लिए आ जाएगा वो मंत्र बेहद आसान है मंत्र है ओम नमो भगवते नमहा इस मंत्र का जाप आपको करना है अंत में आपको ये पत्ता अपने सामने रखना है और इस पत्ते के उपर लगाना है आपको थोड़ा सा सिंदूर जी हाँ एक चुटकी भर आपको इसके उपर सिंदूर लगाना है बहुत जादा सिंदूर नहीं लगाना है इस तरह से आप जहाँ पर आपने विनोध लिखा है वहाँ पर यानि कि अपने नाम पर भी आपको सिंदूर गिराना है और लड़की के नाम पर भी सिंदूर गिरान पत्ते को अपने सामने रखना है, मंतर को 108 बार जापकरता है, मंतर अच्छे से देख लीजिए मंतर है जूआ Piya, अधोको अधोकर ब्रतर कर और शुगे üçा से घ्रेये और eddyasmus जिस पीपल के पेड़ के नीचे से आप ये लेकर आये थे, वहां पर ही जाना है आपको, और उसके बादे गड़ा कोध कर, आपको उसमें से दफन कर देना है, गार देना है, और पीछे पलट कर नहीं देखना है. जी हां दोस्तों घर आने से पहले पहले आपका जो रूठा हुआ प्यार है वो आपको कॉल करेगा, मैसेज करेगा या फिर कोई नो कोई तरीके से आपसे बात करने की कोशिश जरूर करेगा यह आजमाया हुआ उपाय है जो बहुत सारे भक्तों ने किया और उन्हें उसका फायदा मिला है आप भी इसे कीजिए आपको भी इसका फायदा जरूर होगा भक्तों तो आज के लिए बस इतना ही कोई और समस्या हो तो हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं आप हमें धन्यवाल तो